एरपूर्ट अथोरिटी ओफ इंडिया के मैंबर एचार अनुज अगरवाल का निधन जैपूर निवासी अनुज अगरवाल इससे पहले थे अथोरिटी के चेर्मन पद पर बेती राद दो बजे दिल्ली के मैक्स अस्पताल में उन्होंने अंदिमसास लिए है कोरोना संक्रमित होने के बाद अस्पताल में भरती थे मूल रूप से राजिस्थान के श्री गंगानगा के रहने वाले थे अनुज अगरवाल तस्मीर भी हम आपको दिखा रहे हैं एरपोर्ट के विकास में कई नील के पत्थर जोड़े अनुज अगरवाल ने तो दिल्ली के मैक्स अस्पताल में उन्होंने अंतिमसास ली है और हमारे सहीयोगी काशी राम जुड़ गए है हमारे सार्थ काशी राम तो ये एक दुखत ख़बर जी में बिल्कुल बहुत बड़ी दुखर ख़बर है और एरपोर्ट अस्वरिटी से जुड़े हुए जितने भी लोग हैं उन सब के बीच ये गम का माहौल है क्योंकि देख्टिकात रूप से भी बहुत ही अच्छे वेवार के विक्ति माने जाते थे जैपूर में लंबे समय तक वो रहे है एरपोर्ट निदेशक परबर जब आगे जब उनका प्रमोशन हुआ एरपोर्ट अस्वर्ट इंडिया में वो चले गए थे जहां पर वो मेंबर एचार रहे और कई अन्य प्रमोश निम्विदारियों पर भी तो भी जैपूर एरपोर्ट के विकास के लिए हमेसा खड़ी रहते थे आप कोरोना हुआ थ जब दो बजे उन्होंने अंतिम सास लिया उनका निदन हुआ है उससे बाद एरपोर्ट अफूर्ट से जोड़े जो जो कर्मचारी हैं है उनमें सोग की लहर है और जैपूर में लंबी समय तक हो रहे इससे पहले जीम एंजिनिरिंग के पर वो आये थे और जब जीम एंज जो है टर्मिनल टू का जो निर्माड हुआ है जो कि मौजूदा एरपोर्ट है उसका निर्माड उनके कारिकाल के दोरान ही हुआ तो बहुत अच्छे उन्होंने विकास कार किये ते जैपूर के लिए इसलिए उन्हें जाद करता है और मूल रूख से स्री गंगानागर के जुगापूरा में उनका निवास है जहां पर कि उनके परिजनों को अब धारस बनाया रहा है एरपोर्ट असोर्टी से जोड़े हुए जो लोग है वो उनके परिजनों को सांतुना दे रहे है जी और का शी राम उनका अंतिम संसकार क्या श्री गंगानागर किया जाएगा जैपूरही में किया जाएगा जैए इसरे के है परोणा प्रोटोकोल के तहीजिए उनका चैनली में हो सकता है और जैपूरही असिंग फार्टी जिक्री देवकोलाने की सब्खाम कम ही है जब बहुत शक्रिया काशिराम पूरी जानकर कि झाल